राश्ट्रिय स्वयम सेवक संग इंदौर विभागवारा प्रती वर्ष अनुसार इस वर्ष भी श्री क्रश्न जन्माष्टमी के उपलक्ष में बासुरी वाधन करते हुए संचालन निकाला गया संचलन मलहार आश्वम से प्रारंब होकर दिलकपत से राजवाडा होते हुए गोपाल मंदिर पहुचा जहां पर बासुरी वाधन किया गया समाज को संच के बारे में जानकारी देने और जन्माष्टमी का पर्व मनाने के लिए राश्ट्रिय स्वयम सेवक संच ने संचलन निकालकर पासुरी वाधन किया भगवान श्रीक रश्न का प्रियववाद भी बांसुरी ही है इसलिए प्रती वर्ष संचलन निकालकर प्रसिद्ध गोपाल मंदिर पर बांसुरी वादन किया जाता है संग के पदादिकारियों ने गोपाल मंदिर में भगवान श्रीक रश्न को माल्यारपन भी किया गोपाल मंदर पर संग के स्वयम सेवकों ने पूर्ण गणवेश में पाँच रचनाओं की प्रस्तुती दी इसके पाथ संचलन राजवाडा पहुंचा जहां पर भी घोश ने अपनी कई रचनाओं की प्रस्तुती दी संचलन में इस वर्ष भी कई वाग शामिल किये गए थे जिसमें नागांक, तुरिय, स्वरद, शंख और मासुरी शामिल था संचलन में लगभग सौव वादक शामिल हुए संचलन का समापन मलाराश्ट्रम पर किया गया पर लुए सब पॉमिल होते हैं और इसमें नए नए वाद्धों का पी भावेश हुआ है जेसे श्रंग है आनक तोरद है तुरिय, ये से नए वाद्धों का पी भावेश किया है जोब ये बगवान सरीके रषन का मुख्यवाद बंजी था और रुसी आदार पर ये बंजि सब्सक्राइब का वादन इसका रिखास पर होता है जन्मस्री लुक्तर पर और इसमें एक महा पूर्ट पर सही अभ्याद होता है और सभी विद्याद के सामिल होते हैं जूकि भगवान का जो भाद देवन्सी है और उसी इसमें कुझे रचना है ताही रखी है उसलेक्टर र प्राचिन जी बंदीर भगवान करते हैं गोपाल बंदीर इस पर आकर माल्यार पढ़कर और उरुप के सामने वादन करके ये इसमें को पूड़किया करें